हेलो ऑफिसर्स, स्वागत है आप सभी लोगों का रीजनिंग के इस प्यारे से क्लास में। कहते हैं मंजिलें अक्सर वही परेशान करती है जिन तक पहुंचने के रास्ते पता ना। जी हां दोस्तों, पढ़ाई का भी कुछ ऐसा ही है। आप चाहे किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो, आपको वही टॉपिक्स परेशान करेंगे, आपको वही टॉपिक्स मुश्किल लगेंगे जिनके बेसिक के साथ कैसे डील करना आपको पता ना। तो इन केस किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी टॉपिक आपको परेशान कर रहा हो तो सबसे पहले उस टॉपिक के बेसिक से इतनी अच्छी दोस्ती कर लीजिएगा कि फिर उस टॉपिक के दोबारा इतनी हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि वो आपको परेशान करे। तो आज के इस सेशन में हम एक ऐसे ही टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, syllogism. इस सेशन के बाद syllogism में पॉसिबल कंक्लूजन्स को कैसे चेक करना है, इसमें आपका कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो ये सेशन स्टार्ट से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा और इस सेशन में कही हुई हर एक बात को अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आपका ध्यान लाना चाहूंगा, एक पॉइंट जिसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, syllogism के बारे में ही। syllogism का वेटेज, कोई भी बैंकिंग एग्जामिनेशन हो, हर एक बैंकिंग एग्जामिनेशन में यह टॉपिक पूछा जाता है और कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है? 3 से 5 मार्क्स के लिए। इतनी सारी बैंकिंग एग्जामिनेशंस हैं जिनमें syllogism 3 से 5 मार्क के लिए पूछा जाएगा। हमें क्या चाहिए? हमें सिर्फ ये 5 मार्क्स नहीं चाहिए। हमारा टारगेट सिर्फ ये 5 मार्क्स अचीव करना नहीं है, एकदम क्लियरली बता रहा हूं। हमारा टारगेट है इन 5 मार्क्स को 2 मिनट के अंदर सिक्योर करना। कैसे होगा? कंसेप्ट्स क्लियर कर लेंगे, जम के प्रैक्टिस करेंगे, फिर ये 5 मार्क्स 2 मिनट के अंदर अपनी जेब में। ठीक है, तो चलिए syllogism में जिनको कुछ भी आइडिया नहीं है, सबसे पहले मैं उनको बता देता हूं कि syllogism में सवाल किस तरीके से पूछे जाए। तो syllogism में आपको एग्जामिनेशन में सवाल कुछ इस पैटर्न में देखने को मिलेंगे। आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे, उन स्टेटमेंट्स के बेसिस पे कुछ कंक्लूजन्स आपको दिए जाएंगे। हिंदी में कथन और निष्कर्ष जिनको कहते हैं। हमारा काम क्या है? हमारा काम यह है कि इन स्टेटमेंट्स को अच्छे से समझना है ना, इन स्टेटमेंट्स को अच्छे से समझते हुए कि ये क्या कह रहा है, हमें ये बताना होता है, ये जानना होता है इन कंक्लूजन्स में से कौन सा कंक्लूजन सही है, कौन सा गलत। ये हमारा काम है।
ठीक, तो क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि स्टेटमेंट्स आखिर है कितने, और इनको जानने के बाद इनके सही गलत होने का फैसला अगर करना है तो इनको जानना सबसे पहले जरूरी है। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले syllogism इस चैप्टर में कितने स्टेटमेंट्स हैं और उनका क्या-क्या मतलब निकलता है, इनको डिटेल में जानते हैं। ठीक है, तो syllogism में जितने भी स्टेटमेंट्स हैं उन स्टेटमेंट्स को मैंने दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। पहला है बेसिक स्टेटमेंट्स और दूसरा है डिराइव्ड स्टेटमेंट। एकदम आसान भाषा में अगर कहूं तो बेसिक स्टेटमेंट जो एकदम सिंपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड, ज्यादा परेशान किए बगैर स्टेटमेंट आता है, वो बेसिक स्टेटमेंट है। और इन्हीं स्टेटमेंट्स का थोड़ा सा अच्छा इस्तेमाल करके जो स्टेटमेंट्स बनाए गए हैं उनको हम डिराइव्ड स्टेटमेंट कहते हैं। अब ये डेफिनेशन आपको एग्जाम में कोई नहीं पूछेगा, ठीक है। तो यहां पर कौन-कौन से स्टेटमेंट्स हमारे पास बेसिक स्टेटमेंट में है देखते हैं। तो चार बेसिक स्टेटमेंट है हमारे पास, चार बेसिक स्टेटमेंट। अगर ये चारों के चारों स्टेटमेंट का मतलब क्रिस्टल क्लियर हो गया, चकाचक एकदम ये मतलब समझ में आ गया ना, तो फिर syllogism में परेशानी नहीं है। ऑल ए आर बी पहला स्टेटमेंट, सारा का सारा ए बी है, ये हमारा पहला स्टेटमेंट है। दूसरा statement some A are B, A का कुछ हिस्सा बी है, ये हमारा दूसरा स्टेटमेंट है। Some A are not B, A का कुछ हिस्सा बी नहीं है, ये तीसरा statement. No A is B, ये हमारा चौथा स्टेटमेंट। तो ये चार बेसिक स्टेटमेंट्स हमारे पास है, डिराइव्ड स्टेटमेंट दो ही है। कौन से डिराइव्ड स्टेटमेंट हमारे पास है? ओनली ए आर बी, ये हमारा डिराइव्ड स्टेटमेंट है, केवल ए ही बी है। और only a few A are B, केवल कुछ ही ए बी है, ये दो डिराइव्ड स्टेटमेंट हमारे पास है। हमारे आज के इस सेशन का टारगेट है syllogism के लिए बेस मजबूत करना, फाउंडेशन मजबूत करना। दोस्तों, चाहे लाइफ हो चाहे एग्जामिनेशन हो, आपका फाउंडेशन, आपका बेस जितना मजबूत होगा उतनी बड़ी इमारत आप खड़ी कर सकते हो, हमेशा याद रखना। तो आज का ये सेशन आपकी syllogism की जो पूरी बिल्डिंग है उसका बेस होने वाला है। तो आज के सेशन में हमारा ध्यान इन सब पे रहेगा। हर एक स्टेटमेंट को डिटेल में समझते हैं। शुरुआत करेंगे हम गोल्डन रूल ऑफ syllogism से। syllogism का एक ऐसा नियम जो मैंने ऑब्जर्व किया है, इस नियम को अगर अच्छे से समझ लो ना, सारा का सारा syllogism इस एक रूल पे खत्म हो जाता है।
गोल्डन रूल क्या कहता है? गोल्डन रूल कहता है वेन डायग्राम के बारे में। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप जो भी वेन डायग्राम ड्रॉ करेंगे उन वेन डायग्राम्स में कोई ऐसे अगर दो पार्ट्स हुए जिनके बीच में हमें रिलेशन कुछ भी पता नहीं, क्या कहा मैंने? वेन डायग्राम में अगर कोई ऐसे दो पार्ट्स है जिनके बीच में हमें कुछ भी रिलेशन पता नहीं है तो उन दो पार्ट्स में जो मर्जी चाहे हम कर सकते हैं। यही हमारा गोल्डन रूल ऑफ syllogism कहता है। गोल्डन रूल ऑफ syllogism अगर क्लियर हो गया, सारा का सारा syllogism चुटकी बजाने जितना आसान हो जाता है। ठीक है, तो एक बार फिर से रिपीट करता हूं और फिर कुछ चीजें आपको समझा देता हूं। वेन डायग्राम के कोई दो पार्ट्स में अगर हमें कुछ भी रिलेशन पता नहीं है तो उन दो पार्ट्स में जो मर्जी चाहे हम पॉसिबल बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपके सामने ये जो दो वेन डायग्राम्स है, अलग-अलग सर्कल्स है, मान लीजिए ये ऑरेंज कलर का पोर्शन और ग्रीन कलर का पोर्शन, इनके बीच में हमें कोई रिलेशन ही पता नहीं है। इन दोनों के बीच में अगर कोई रिलेशन पता नहीं है तो गोल्डन रूल के हिसाब से इन दोनों के साथ हम जो मर्जी चाहे पॉसिबल कर सकते हैं, है ना। अब जो मर्जी चाहे पॉसिबल कर सकते हैं का क्या मतलब है, यह भी तो जानना पड़ेगा ना। इन दोनों के साथ जो आपको अच्छा लगता है करो। अगर आपको अच्छा लगता है कि इन दोनों को हमें थोड़ा सा मिक्स करना चाहिए तो आप इन दोनों को थोड़ा सा मिक्स कर सकते हो, बशर्ते आपको उन दोनों में कुछ भी रिलेशन पता नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास कोई ऐसे दो पार्ट्स है जिनके बीच में कुछ भी रिलेशन पता नहीं है तो एक पार्ट को आप पूरा का पूरा दूसरे पार्ट के अंदर भेज सकते हो। अगर आपके पास कोई ऐसे दो पोर्शंस है जिनके बीच में आपको कुछ भी रिलेशन पता नहीं है तो आप दूसरे पार्ट को भी पहले के अंदर पूरा का पूरा ला सकते हो। क्या गोल्डन रूल समझ में आया? गोल्डन रूल कहता है कि वेन डायग्राम में कोई अगर दो पोर्शंस हमारे पास है जिनके बीच में कुछ भी रिलेशन पता नहीं है हमें, उन दो पार्ट्स में <coughs> जो मर्जी चाहे हम पॉसिबल कर सकते हैं। ओके, जैसे अगर हम चाहे तो इन दो पार्ट्स को थोड़ा बहुत मिक्स कर सकते हैं। अगर हम चाहे तो किसी एक पार्ट को दूसरे के अंदर पूरा का पूरा भेज सकते हैं। अगर हम चाहे तो दूसरे वाले पार्ट को पहले के अंदर पूरा का पूरा ला सकते हैं। गोल्डन रूल अगर क्लियर हो गया है तो इसी के बेसिस पे ए टू जेड syllogism खत्म हो जाता है।
ठीक है, यहां तक सारी चीजें क्लियर है अगर, तो हम अभी जो स्टेटमेंट्स देखे थे ना हमने, उन स्टेटमेंट्स को समझते हैं। पहला स्टेटमेंट हमारे पास है सम ए आर बी। क्या कह रहा है? कह रहा है ए का कुछ हिस्सा। कितना हिस्सा? ए का कुछ हिस्सा। स्टेटमेंट ने हमें जानकारी दी कि ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर होना चाहिए। डायग्राम ड्रॉ कर लिया हमने, ए के कुछ हिस्से को बी के अंदर रख दिया। अब इस डायग्राम में सबसे पहले तो मैं खुद से एक सवाल पूछूंगा कि मुझे इस डायग्राम में कितने पार्ट्स दिखाई देते हैं। तो मेरा आंसर आएगा, मुझे इस डायग्राम में तीन पार्ट्स दिखाई देते। कौन से तीन पार्ट्स? एक तो जो स्टेटमेंट ने बताया, ए का वो पार्ट जो बी के अंदर है, ये एक पार्ट दिखा। उसके बाद ये ऑरेंज कलर का ए का अपना खुद का हिस्सा है और ये बी का अपना खुद का हिस्सा ग्रीन कलर का। तो ऐसे इस डायग्राम में कितने पार्ट्स दिखाई दिए? तीन पार्ट्स दिखाई दिए। ठीक है, आपको समझाने के लिए अगर मैं इनको अलग करना चाहूं तो ये दो पार्ट्स अगर हम अलग करें तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। ए का अपना खुद का पोर्शन, ए और बी का कॉमन पोर्शन और बी का अपना खुद का हिस्सा। सवाल ये आता है कि ये जो तीन पार्ट्स है इस डायग्राम में, इन तीन पार्ट्स में से हमें एग्जैक्टली क्या रिलेशन और कौन-कौन से पार्ट का मालूम है? आंसर सिंपल है, हमें रिलेशन बस ये बीच वाले पोर्शन का मालूम है। क्या हमें ए का ये ऑरेंज कलर का पोर्शन और बी का ये ग्रीन कलर का पोर्शन, इनके बीच में कोई भी किसी भी तरीके का रिलेशन पता है क्या? आंसर है नहीं। हम इसके और इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते। गोल्डन रूल ऑफ syllogism कितना प्यारा है। जिन दो पार्ट्स के बारे में हम कुछ नहीं जानते, जिन दो पार्ट्स के बारे में हमें कुछ भी रिलेशन पता नहीं है, उन दो पार्ट्स को लेकर जो मर्जी चाहे पॉसिबल कर सकते हैं। यही तो गोल्डन रूल कहता है। समझ में आ गया? आप इसी को थोड़ा सा बेस बनाते हुए हम इस डायग्राम में क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता यह देख लेते हैं। ठीक है, तो पहला हम ये चेक करते हैं क्या इस डायग्राम में यहां पर लिखी हुई बात हो सकती है। क्या लिखा? No A can be B. A का एक भी हिस्सा बी नहीं है, यानी ए और बी पूरा अलग होना चाहिए।
देखो, अगर हम इस डायग्राम में ए और बी को पूरा अलग करने की कोशिश करें तो क्या कर पाएंगे? अगर हमें अलग ही करना है तो हम ज्यादा से ज्यादा ये दो पार्ट सेपरेट कर पाएंगे, ए और बी का ये पोर्शन तो अलग हो ही नहीं पाएगा, है ना? क्योंकि अगर इसको अलग कर दिया तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, है ना? और स्टेटमेंट को गलत करना यानी पाप होता है, ठीक है? स्टेटमेंट को गलत करना नहीं है। आपको जो कुछ भी उछल कूद करनी है, जो कुछ भी कलाकारी करनी है, <coughs> वो सब कलाकारी करने के लिए एक बात हमेशा याद रखना, स्टेटमेंट भगवान है, वो गलत नहीं हो सकता, स्टेटमेंट को गलत करना नहीं, ठीक है? तो अब जरा देखो, यहां पर बात चल रही थी ए और बी को पूरा का पूरा अलग करने की, तो क्या यहां पर ए और बी अलग कर सकते हैं? नहीं, स्टेटमेंट हमें उसकी इजाजत नहीं दे रहा है, तो ये वाली बात गलत हो गई। अब अगली एक बात चेक करते हैं, क्या यहां पर हम सारा का सारा बी ए के अंदर भेज सकते हैं? करें क्या कोशिश? स्टेटमेंट कह रहा है आपको जितनी भी उछल कूद करनी है बिंदास करो, बस ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर रहना चाहिए, फिर जैसे उछल कूद आपको करनी है कर लो, है ना? चलो अब कोशिश करते हैं। क्या बोला गया है? सारा का सारा बी ए के अंदर होना चाहिए। हमें क्या करना पड़ेगा? अगर सारे बी को ए के अंदर भेजना पड़ा तो हमें फिलहाल उस हिस्से के बारे में सोचना होगा जो फिलहाल ए के अंदर नहीं है। बी का ये वाला पोर्शन ए के अंदर नहीं है, तो क्या हमें बी के इस पोर्शन का ए के साथ कुछ भी रिलेशन पता है? बी का ये जो पोर्शन है इसका कुछ भी रिलेशन ए के साथ पता है ना? रिलेशन पता नहीं, इसका मतलब गोल्डन रूल ऑफ syllogism, जहां पे रिलेशन कंफर्म पता नहीं है, जो आपको चाहे पॉसिबल करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका ए के साथ कुछ रिलेशन पता नहीं था, तो अगर हम चाहे तो सारा का सारा भी ए के अंदर रख सकते हैं, कौन रोकेगा? हमने इसको परेशान किया क्या? नहीं, हमने इसको परेशान बिल्कुल भी नहीं किया। ओके, इसका मतलब बिगड़ा है क्या? बिल्कुल नहीं बिगड़ा। तो सारा का सारा बी ए के अंदर भेजना पॉसिबल हुआ। ये बात क्या हो गई? सही हो गई। यहां तक सारी चीजें अगर क्लियर हो गई है तो एक और बात चेक करते हैं, थोड़ा सा आप सोचना, अब सोचना पड़ेगा। कौन सी बात चेक करेंगे?
सारा का सारा ए हम बी के अंदर भेज सकते हैं क्या? करो कोशिश। सारा का सारा ए आप बी के अंदर भेज सकते हो क्या? फिलहाल थोड़ी देर के लिए इसको साइड में रखते हैं, थोड़ी देर के लिए, इस पर भी आएंगे, ठीक। इसको अगर साइड में रख दे, बेस किसको बनाएंगे? syllogism के गोल्डन रूल को। क्या कोशिश करनी है? सारे ए को बी के अंदर लाने की कोशिश करनी है। अगर हमें सारा का सारा ए बी के अंदर लाना है तो किस पोर्शन के बारे में सोचना पड़ेगा? हमें ए के ये डार्क ऑरेंज वाले पोर्शन के बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि ए का ये हिस्सा तो ऑलरेडी बी के अंदर है। क्या हम ए के इस वाले पोर्शन को बी के अंदर भेज पाएंगे? जब जब भी आपको डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता इसको लेकर दुविधा हो, आप बस दो चीजों का रेफरेंस ले लेना। सबसे पहला तो गोल्डन रूल ऑफ syllogism, दूसरा स्टेटमेंट का मतलब, स्टेटमेंट की भावनाओं को समझो, वो कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। तो अब हमें ए के इस पोर्शन को बी के अंदर भेजने की कोशिश करनी थी, तो इसका रिलेशन बी के साथ कुछ भी पता नहीं है ना हमें। रिलेशन पता ना होने का मतलब हमारे पास फ्रीडम आ गया, जो मर्जी चाहे जैसे चाहे वैसे करने का। <coughs> तो ए का ये वाला हिस्सा हम बी के अंदर बिल्कुल भेज सकते हैं क्योंकि हमें रिलेशन पता नहीं था। ये बात भी क्या हो गई, सही हो गई। यहां पर अब थोड़ी सी दिक्कत कुछ लोगों को आ सकती है, ये गलत कर रहे हो सर आप, ये गलत कर रहे हो, ऐसा थोड़ी होगा। भाई साहब बोल रहे हैं ए का कुछ हिस्सा रखो बी के अंदर, आपने क्या किया, आपने तो सारा का सारा ए बी के अंदर रख दिया, ऐसे थोड़ी चलेगा, है ना। कुछ स्टूडेंट्स, कुछ दोस्त यहां पर फंसे होंगे। सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं। मुंबई पता है आपको? मुंबई कहां पर है? मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। मुंबई महाराष्ट्र का एक छोटा सा हिस्सा है और वो महाराष्ट्र के अंदर है। महाराष्ट्र कहां है? महाराष्ट्र इंडिया में है। जब पूरा का पूरा महाराष्ट्र इंडिया में है तो क्या महाराष्ट्र का कुछ हिस्सा जो मुंबई है वो इंडिया में है? बिल्कुल है ना। मुंबई महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र इंडिया में, जाहिर सी बात मुंबई इंडिया में है। मतलब जब पूरा का पूरा महाराष्ट्र इंडिया में था, है, जब पूरा का पूरा महाराष्ट्र इंडिया में है तो उस महाराष्ट्र का कुछ पार्ट भी तो इंडिया में होगा।
एग्जैक्टली वैसे जब पूरा का पूरा ए बी के अंदर है तो जाहिर सी बात है ना यार, ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर होना ही चाहिए, है कि नहीं? ये पूरा महाराष्ट्र अगर हमने इंडिया के अंदर रख दिया तो इस महाराष्ट्र की मुंबई भी इंडिया के अंदर आ जाएगी। हमने इसका ईगो हर्ट किया क्या? नहीं किया। स्टेटमेंट का ईगो हर्ट करना पाप है, स्टेटमेंट का ईगो हर्ट करना नहीं है। दो बातें, जब कभी भी जब कभी भी डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता इसको लेकर परेशानी है, समझ में नहीं आ रहा है, सिर्फ दो बातों को हम आधार बनाएंगे। कौन सी दो बातें? सबसे पहली बात, स्टेटमेंट क्या कहना चाह रहा है उस स्टेटमेंट की भावना को समझेंगे। दूसरी बात, गोल्डन रूल ऑफ syllogism. ये दो चीजों पर अच्छे से कमांड हासिल कर ली, syllogism के पांच मार्क्स दो मिनट के अंदर हमारी जेब। सम ए आर भी क्लियर हो गया। अगर ये यहां तक अभी जितना भी मैंने बताया क्लियर हो गया है तो सम ए आर बी में एक छोटा सा और सिनारियो पॉसिबल हो सकता है। अगर हम चाहे तो बी को ए के अंदर कुछ इस तरीके से भी भेज सकते हैं कि बी और ए दोनों के दोनों इक्वल हो जाए, ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर इतनी सारी चीजें पॉसिबल हो सकती है। क्लियर? सम ए आर भी क्लियर हो गया? अगर हां तो बढ़ते हैं आगे। अगला स्टेटमेंट जो syllogism में बहुत सारे स्टूडेंट की नींद खराब कर चुका है, है ना, some A are not B. इतना भी मुश्किल नहीं है। आपको सेशन के शुरुआत की लाइन याद है? अक्सर वही मंजिलें मुश्किल लगती है जिन तक पहुंचने के रास्ते पता ना हो। कॉन्सेप्ट भी वही डिफिकल्ट लगेगा जिसको डील करने का सही तरीका हम नहीं जानते। एक बार सही तरीका जान लो ना, फिर क्या सब मोह माया है, फिर सब आसान है फिर, ठीक है। तो चलो सम ए आर नॉट बी को डिटेल में जानते हैं। इसकी भावना समझ पाया? Some A are not B, ये स्टेटमेंट की भावना क्या कह रही है? तो इसकी भावना कह रही है ए का कुछ हिस्सा, कितना हिस्सा ए का? ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है। भावना को डायग्राम में हमने रिप्रेजेंट कर दिया, ये रहा हमारा पूरा का पूरा ए। भावना कह रही थी ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर नहीं होना चाहिए, ए का ये जो हिस्सा है ये बी के अंदर नहीं जाएगा।
डायग्राम में टोटल कितने पार्ट्स दिखे आपको? तीन पार्ट्स दिख रहे हैं। कौन से तीन पार्ट्स? एक ए का वो पार्ट जो बी के अंदर कभी नहीं जाएगा, यानी ये डायग्राम का हमारा पहला पार्ट है। डायग्राम का दूसरा पार्ट, ये ए का ऑरेंज कलर का पोर्शन जिसका रिलेशन हमें बी के ग्रीन कलर पोर्शन के साथ कुछ पता नहीं, ठीक है। तो तीन पार्ट्स कौन से हुए? ए का ये पार्ट जिसका बी के साथ कोई रिलेशन पॉसिबल नहीं है, ए का ऑरेंज कलर का पोर्शन दूसरा पार्ट, और बी का ग्रीन कलर का पोर्शन तीसरा पार्ट। डायग्राम में बने हैं तीन पार्ट्स। इन तीनों पार्ट्स को डिटेल में एक दूसरे के साथ ये क्या रिलेशन रखते हैं ये अगर हम जान लेंगे, सम ए आर not be, खत्म, आसान, एकदम आसान हो जाएगा। चलो जानते हैं इन तीन पार्ट्स में से कौन कौन से पार्ट का रिलेशन हमें पता है। हमें रिलेशन पता है ये वाले पार्ट का बी के साथ, इन दोनों का आपस में इंटरैक्शन पॉसिबल नहीं है। क्या हमें, सब लोग सोचना, क्या हमें ए का ये ऑरेंज कलर का पोर्शन और बी इनके बीच में कुछ भी रिलेशन पता है ना? ए का ऑरेंज कलर का पोर्शन और ये बी का ग्रीन कलर का पोर्शन, इनके बीच में कुछ भी रिलेशन नहीं जानते। Golden rule of syllogism, golden rule of syllogism, इनके बीच में रिलेशन नहीं पता, पूरी अथॉरिटी आपकी, पूरा फ्रीडम आपका। इन दोनों के साथ ऑरेंज कलर का पोर्शन, ग्रीन कलर का पोर्शन, जो मर्जी चाहे पॉसिबल कर लो, आपको रोकने कोई नहीं आएगा, ठीक है। अगर हम चाहे तो बी को इस ऑरेंज कलर के पोर्शन के साथ थोड़ा मिक्स करें, पूरा मिक्स करें या पूरा अलग रखे, कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा। गोल्डन रूल सपोर्ट कर रहा है हमें, ठीक है। तो अब इस डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता उसका जरा आइडिया ले लेते हैं। सबसे पहली चीज जो हमें चेक करनी है वो ये चेक करनी है, क्या हम ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर भेज सकते हैं? क्या हम ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर भेज सकते हैं? अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा, देखो ए का ये वाला पोर्शन तो बी के अंदर जाना पॉसिबल नहीं है। हमें क्या करने की कोशिश करनी है? कुछ हिस्सा बी के अंदर भेजने की कोशिश करनी है। ये नहीं जा पाए, चलो इसको छोड़ दो, इसको रहने दो साइड में। क्या ये बी के अंदर जा पाएगा?
अब डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, दो चीजों को बेस बनाएंगे, स्टेटमेंट की भावना को और गोल्डन रूल को। इसका रिलेशन बी के साथ पता नहीं है। अब बी के साथ रिलेशन पता नहीं, इसका मतलब अगर हम चाहे तो इसको और बी को थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं। रिलेशन पता नहीं है, इसकी भावना को छेड़ा क्या हमने? बोल रहा है ए का कुछ हिस्सा बी के बाहर रहना चाहिए, ए का कुछ हिस्सा बी के बाहर अभी भी है। इसकी भावना को भी नहीं छेड़ा हमने, इसका ईगो हर्ट नहीं किया और गोल्डन रूल का सहारा लिया। तो यह बात सही हो रही है, बिल्कुल सही हो रही है। ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर जा सकता है। दूसरी बात चेक करें, क्या आप बी का कुछ हिस्सा ए के अंदर भेज सकते हो? अरे ए का कुछ हिस्सा बी के अंदर भेजने की बात हो या बी का कुछ हिस्सा ए के अंदर भेजने की बात हो, बात तो एक ही है ना, है ना। ये भी बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। अब अगली चीज चेक करते हैं, क्या हम सारा का सारा बी ए के अंदर भेज सकते हैं? क्या कोशिश करनी है हमें? कोशिश करनी है सारे के सारे बी को ए के अंदर भेजने की। बी का रिलेशन ए के साथ पता है क्या? थोड़ा सा पता है। बी का रिलेशन ए के साथ पार्शियली पता है। बी का रिलेशन ए के इस ग्रे कलर के डॉट के साथ पता है, ए के इस बाकी ऑरेंज कलर पोर्शन के साथ बी का कुछ भी किसी भी तरीके का रिलेशन हम जानते हैं क्या? नहीं। रिलेशन पता नहीं मतलब गोल्डन रूल ऑफ syllogism, हम पूरा का पूरा बी ए के इस ऑरेंज कलर के पोर्शन के अंदर रख सकते हैं। क्यों? अरे गोल्डन रूल ने कहा है रिलेशन नहीं पता, आप राजा हो, जो चाहे पॉसिबल कर लो। हमने इसकी भावना को हर्ट किया, इसका ईगो हर्ट किया क्या हमने? नहीं। ठीक है, अभी भी ए का कुछ पोर्शन बी के बाहर है, इसका ईगो भी हर्ट नहीं हुआ और गोल्डन रूल अपना काम कर गया। तो ये बात सही हो रही है, all B can be A, absolutely possible हो सकता है। ठीक, यहां तक सारी चीजें क्लियर है। तो एक आखिरी चीज चेक करते हैं, अब उल्टा चेक करते हैं। हमने सारे बी को ए के अंदर भेजने की कोशिश की और हम कामयाब हो गए। क्या हम सारे ए को बी के अंदर लाने की कोशिश करें तब कामयाब हो पाएंगे? क्या चेक करना है? सारा का सारा ए बी के अंदर हम ला सकते हैं कि नहीं, ये चेक करना है। जब थोड़ा सा ए बी के अंदर लाने की बात चल रही थी, हम कामयाब हो गए क्योंकि थोड़ा सा ए भेजना था।
पर जब बात चलेगी सारे ए की, पूरे के पूरे ए की, ए के अंदर ये हिस्सा कर बैठा है बगावत, मेरे को नहीं जाना बी के अंदर, तो ए का जो हिस्सा बगावत कर चुका है बी के साथ, इसको किसी भी तरीके से बी के अंदर भेजना पॉसिबल नहीं होगा। क्या ए का ये बाकी बचा हुआ पोर्शन बी के अंदर जाएगा? अगर इसको हमने छोड़ दिया तो ए का ये बचा हुआ सारा का सारा पोर्शन हम यहां से उठाकर बी के अंदर भेज सकते हैं। क्यों? अरे उसका रिलेशन ही पता नहीं है, ठीक है, और इसका ईगो भी हर्ट नहीं हुआ है। ये कह रहा है कि ए का कुछ हिस्सा बी के बाहर रहना चाहिए, देखो ए का कुछ हिस्सा अभी भी बी के बाहर है, तो थोड़ा सा हिस्सा जिसका बी के साथ नेगेटिव रिलेशन है उसको छोड़ दिया जाए तो सारा ए बी के अंदर लाया जा सकता है। तो ये बात क्या हो जाएगी, सारा ए तो नहीं ला पाए, तो ये बात गलत हो जाएगी, ये चीज इस केस में संभव नहीं है। Clear some A are not B? Some A are not B clear हो गया है तो अगला एक स्टेटमेंट देख लेते हैं जो है ऑल ए आर बी। ठीक है, उससे पहले some A are not B को क्विकली रिवाइज करा देता हूं। Some A are not B Hindi में जिसको कहते हैं कुछ ए बी नहीं है, यह स्टेटमेंट हमें ए के कुछ ही पोर्शन का आइडिया बी के साथ देता है। तो इस केस में ए का वो पोर्शन और बी का नेगेटिव रिलेशन को ध्यान में रखते हुए हम चाहे तो ए और बी को पार्शियली मिक्स कर सकते हैं। अगर हम चाहे ए और बी पूरा अलग रख सकते हैं, अगर हम चाहे तो सारा बी ए के अंदर भेज सकते हैं, और अगर हम चाहे तो ये वाला पोर्शन छोड़ के सारा का सारा ए बी के अंदर ला सकते हैं। ये है some A are not B की कहानी। आगे है हमारे पास all A R B. Simple सा स्टेटमेंट, प्यारा सा स्टेटमेंट, सारा का सारा ए बी होना चाहिए। डायग्राम में दिख रहा है, सारा का सारा ए हमने बी के अंदर रख दिया। स्टेटमेंट ए को क्या बोल रहा है, देख ऐसा है, तुझे जितनी भी उछल कूद करनी है ना कर ले, मुझसे बाहर नहीं निकलना। बी ने ए से क्या कहा, जितनी भी उछल कूद करनी है मेरे अंदर रह के ही कर ले। तो ए बी के अंदर चाहे जितना भी छोटा हो सकता है, जितना चाहे उतना छोटा हो सकता है।
अगर ए को बड़ा होना होगा, कितना बड़ा होगा? ए को अगर बड़ा होना होगा तो ए फैल फैल कर बी के जितना बड़ा हो जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम उसकी हद तो वही है, बी उसको अपने बाहर निकलने देगा क्या? नहीं। अगर ए बी से बाहर निकल गया तो इसका ईगो हर्ट हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, चलेगा क्या? नहीं। तो ए बी के अंदर रहकर ही सारी उछल कूद कर सकता है। यहां पर क्या यह सिनारियो पॉसिबल होगा? क्या हम सारा बी ए के अंदर भेज सकते हैं? क्या हम सारा का सारा बी ए के अंदर भेज सकते हैं? तो अब देखो, थोड़ी देर पहले हमने क्या देखा कि ए जितनी भी उछल कूद करनी है वो बी के अंदर रह के करेगा। तो ए अगर फैल कर उतना बड़ा हो जाए जितना बड़ा बी है, सारा बी ए के अंदर आता हुआ दिखा या नहीं दिखा? दिख गया ना। ए जो पहले इत्तू सा था फैल कर इतना बड़ा हो गया कि जितना बड़ा बी है तो सारा बी ए के अंदर आता हुआ दिख गया। ओके, तो सारा बी ए के अंदर जाने वाली बात सही होती हुई दिख रही थी। ये बात क्या थी? सही थी। All A R B clear. A को कंपलसरी बी के अंदर रखना है, ठीक है। <coughs> यहां तक सारी चीजें क्लियर है। अगर आखिरी में syllogism का एक स्टेटमेंट बचा है जो मेरा पर्सनली बहुत फेवरेट स्टेटमेंट है, नो ए इज बी। कोई ए बी नहीं है। अभी तक जो तीन स्टेटमेंट्स हमने देखे, और some A are B, some A are not B, all A are B, उन स्टेटमेंट्स में हमने यही सारी चीजें देखी कि इसमें क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। ये स्टेटमेंट में वैसा कुछ भी नहीं है। ओके, ये नो ए इज बी वाले स्टेटमेंट में वैसा कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि एक बार ना कह दिया तो उसका मतलब ना ही होता है। नो मीन्स नो, ठीक है। तो यहां पर कोई सिनारियो पॉसिबल नहीं होता। ना बोल दिया तो ना ही है और कोई चीज की वहां पर गुंजाइश ही नहीं है, ठीक है। तो यहां पर और कोई सिनारियो पॉसिबल नहीं हो। अभी तक हमने क्या किया? अभी तक हमने syllogism के बारे में बेसिक बेसिक चीजें जानी है। ओके, बेसिक बेसिक चीजें क्या जानी कि syllogism में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, स्टेटमेंट्स होते हैं, उसके बेसिस पे कुछ कंक्लूजन्स होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने जाना कि syllogism का गोल्डन रूल क्या कहता है। गोल्डन रूल जानने के बाद हम लोगों ने syllogism में कौन कौन से स्टेटमेंट्स हैं बेसिक और डिराइव्ड, उसमें से चार बेसिक स्टेटमेंट उनके बारे में डिटेल में जाना। syllogism के गोल्डन रूल को और अभी तक जो चार स्टेटमेंट्स हमने डिस्कस किए हैं उनकी भावनाओं को याद रखते हुए हम कंक्लूजन्स को चेक करेंगे।
कंक्लूजन्स को चेक करने के लिए हमें कंक्लूजन कितने तरीके के एग्जामिनर पूछता है यह भी पता होना चाहिए। तो अगली चीज जो हम सीखने वाले हैं वो यही है, टाइप्स ऑफ कंक्लूजन्स। एग्जामिनेशन में कितने टाइप के कंक्लूजन्स पूछे जाते हैं। पहला है पॉसिबल कंक्लूजन, दूसरा है डेफिनेट कंक्लूजन। पॉसिबल और डेफिनेट में क्या फर्क है, सिंपल सी लैंग्वेज में बता देता हूं। मेरे दोस्तों ने मूवी देखने का प्लान बना लिया, ठीक है, और दोस्त मुझे पूछ रहे हैं हमने मूवी बनाने का प्लान, मूवी देखने का प्लान बना लिया है, क्या तू आएगा? <coughs> मैं उनको बोल रहा हूं शायद मैं आऊंगा, maybe I will come, okay. तो मैंने उनको कंफर्मेशन दिया है क्या? नहीं, मैंने उनको कंफर्मेशन नहीं दिया, मैंने जस्ट उनको बताया शायद मैं आ सकता हूं। पर अगर वहीं पर मैं कहता हां मैं आऊंगा, अगर मैंने कहा कि हां मैं आऊंगा तो यह फिक्स हो जाता कि हां मैं मूवी देखने जा रहा हूं, है ना। तो यही फर्क है पॉसिबल और डेफिनेट कंक्लूजन के बीच में, ठीक है। तो पॉसिबल कंक्लूजन की लैंग्वेज कैसी होती है? All A can be B, सारे ए बी होने की संभावना है, सारे ए बी हो सकते हैं। वहीं पर अगर इसी का डेफिनेट वर्जन देखने जाए तो क्या होगा? ऑल ए आर बी, सारा का सारा ए बी है। एक बार बोल दिया बोल दिया, वैसा ही होना चाहिए, कुछ भी कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा, ठीक है, ओके। तो वैसे ही पॉसिबल कंक्लूजन्स में some A can be B आता है, ए का कुछ हिस्सा बी होने की संभावना है या फिर ए का कुछ हिस्सा बी हो सकता है। इसी का डेफिनेट वर्जन कैसा रहेगा? इसी का डेफिनेट वर्जन रहता है some A R B, A का कुछ हिस्सा कंफर्म, इधर की दुनिया उधर हो जाए पर वो बी के अंदर ही रहेगा, वो डेफिनेट वर्जन। उसके बाद some A can not be B, कुछ ए बी नहीं हो सकते, ये सम नॉट का पॉसिबल वर्जन है। इसका डेफिनेट वर्जन क्या होगा? Some A are not B, A का कुछ हिस्सा बी नहीं होना चाहिए, चाहे फिर इधर की दुनिया उधर हो जाए। And last, no A can be B, A का एक भी हिस्सा बी ना होने की संभावना है, ठीक है। तो इसी का डेफिनेट वर्जन क्या होगा? इसी का डेफिनेट वर्जन है नो ए इज बी, कुछ भी हो जाए ए और बी पूरे अलग रहने चाहिए।
कंक्लूजन का क्लासिफिकेशन समझ में आ गया। इसको अगर थोड़ा अच्छे से समझने जाए तो इनमें डिफरेंशिएट करने के लिए हमारे पास कुछ कीवर्ड्स है, जैसे हमारे पास can be, can not be, may be, may not be, या फिर सारे मॉडल ऑक्सिलरीज जैसे <coughs> could be, could not be, would be, would not be, might be, might not be, ऐसे सारे कीवर्ड्स है जो हमें बताते हैं कि वो कंक्लूजन पॉसिबिलिटी वाला है। डेफिनेट कंक्लूजन में is, is not, are, are not, या फिर डेफिनेटली ये कीवर्ड, या फिर कैन नेवर। कैन नेवर को अभी नहीं डिस्कस करेंगे, इसके लिए अलग से सेशन में हम पूरा डिटेल में बात करेंगे। ये कैन के साथ नॉट लग जाता है तो क्या फर्क होता है और कैन के साथ नेवर लग जाता है तो क्या फर्क होता है, इनके बारे में डिटेल में जाएंगे, ठीक है। पर अभी के लिए क्या आपको एक बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया, कंक्लूजन पॉसिबल कब होता है और कंक्लूजन डेफिनेट कब होता है, ठीक है। जहां पर हो सकने की या ना हो सकने की बात चल रही हो, ये हो सकता है या फिर ये नहीं हो सकता, जहां पर ऐसी बात चल रही है वो कंक्लूजन पॉसिबिलिटी वाला है। जहां पर बात चल रही है ये ऐसा ही होना चाहिए, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर ये बात क्लियर हो गई है तो वो डेफिनेट कंक्लूजन है, ठीक है। अभी इस सेशन में हम लोग टारगेट करेंगे पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को। एक बार पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन कैसे चेक करना है यह समझ में आ गया तो डेफिनेट कंक्लूजन ऐसे चेक हो जाता है, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन्स पर पहले ध्यान देते हैं, how to check possible conclusions. Possible conclusion किस तरीके से हमें दिए जाएंगे हमने देखा, all A can be B, all A can not be B, some A can be B, some A can not be B, okay, no A can be B, no A can not be B, okay. तो यहां पर ऐसे हमें पॉसिबल कंक्लूजन्स मिलेंगे। तो बेसिक तरीका क्या होता है पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को चेक करने का? बेसिक तरीका है आपको पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में दी हुई बात एक भी बार सही करने की कोशिश करनी है। अगर आप पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में बताई हुई बात एक भी बार किसी एक भी सिनारियो में सही कर पाए तो पॉसिबिलिटी सही है, बशर्ते आपको स्टेटमेंट का ईगो हर्ट नहीं करना है। स्टेटमेंट का ईगो हर्ट करके नहीं चलेगा।
और गोल्डन रूल को अच्छे से याद रखना है, गोल्डन रूल का सहारा लेना है। एक बार क्विकली फिर से बता देता हूं पॉसिबिलिटी चेक करने का अप्रोच क्या रहेगा। जो भी पॉसिबल कंक्लूजन हमें दिया होगा, हम क्या करेंगे, उस पॉसिबल कंक्लूजन में कही हुई बात एटलीस्ट एक बार सही करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बस हमें क्या नहीं करना है, स्टेटमेंट का ईगो हर्ट नहीं करना है, मतलब स्टेटमेंट गलत नहीं करना है और गोल्डन रूल का सहारा लेना है। इसी को याद रखते हुए हम कुछ कंक्लूजन्स अभी डिस्कस करेंगे। आपको मैं एक स्टेटमेंट का सेट दे रहा हूं, ठीक है, आपके सामने पांच स्टेटमेंट्स हैं, उनके ऊपर पांच कंक्लूजन्स हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको जो भी अभी तक समझ में आया है उसके बेसिस पे ये कंक्लूजन्स आप चेक करिएगा, देख लीजिए क्या आंसर्स आपको मिलते हैं, फिर हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। <coughs> डिस्कशन के लिए सबसे पहले हम इनकी वेन डायग्राम बनाएंगे। <coughs> पहला स्टेटमेंट क्या है, ऑल ए आर बी, सारा का सारा ए बी होना चाहिए, तो हमने सारे ए को रख दिया किसके अंदर, बी के अंदर। सारा ए बी के अंदर हमने रख दिया। जैसा स्टेटमेंट बोले वैसा कर लिया, स्टेटमेंट भगवान है। सम बी आर सी कह रहा है कि बी का कुछ हिस्सा होना चाहिए सी के अंदर, बी का कुछ हिस्सा हमने रख दिया सी के अंदर। आगे बढ़ने से पहले इस छोटी सी डायग्राम को थोड़ा एनालाइज करते हैं। देखो syllogism सीखते वक्त ये एनालिसिस करने के लिए शुरुआत में आपको थोड़ा ज्यादा टाइम जाएगा, बट एक बार ये एनालिसिस पक्का दिमाग में बैठ गया ना, मैं बोल रहा हूं 20 सेकंड से ज्यादा कोई भी क्वेश्चन टाइम नहीं लेगा, एक क्वेश्चन 20 सेकंड के अंदर सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब एनालिसिस क्या करना है, हमने दो ही स्टेटमेंट अभी तक देखे, सारे ए को रखना है बी के अंदर और सी का कुछ हिस्सा रखना है बी के अंदर। तो हमें सी का ये जो बचा हुआ पोर्शन है इसका कुछ भी रिलेशन ए के साथ पता है क्या? हमें सी का ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, इनका कुछ भी रिलेशन ए के साथ कुछ भी पता नहीं है। ए और सी का कुछ भी रिलेशन हमें पता नहीं है, स्टेटमेंट में जितना कहा है सिर्फ उतना हमें पता है। ठीक, क्या हमें सी का ये जो बचा हुआ पोर्शन है इसका और बी का ये जो बचा हुआ पूरा पोर्शन है इसका कोई रिलेशन पता है? नहीं, हमें रिलेशन पता है सिर्फ इस ओवरलैप पोर्शन का। ठीक है, अगला स्टेटमेंट क्या कहता है? अगला स्टेटमेंट कहता है सी का एक भी हिस्सा क्या नहीं है, डी नहीं है। फिर से एक बार डायग्राम को एनालाइज करते हैं।
डी का रिलेशन हमें कहां तक पता है? इस पूरे मैदान में डी का रिलेशन हमें वहां तक पता है जहां तक सी फैला हुआ है। डी बोल रहा है ना तो मैं सी के अंदर जाऊंगा और ना सी को अपने अंदर आने दूंगा, ठीक है। तो डी का रिलेशन उस पूरे एरिया पर हमें पता है जहां पर सी फैला हुआ है, जहां पर सी की अथॉरिटी है। इसका मतलब हमें डी का रिलेशन इस पोर्शन के साथ पता है, हमें डी का रिलेशन ये वाले पोर्शन के साथ पता है। क्या हमें डी का रिलेशन बी के इस वाले पोर्शन के साथ पता है? क्या हमें पता है डी का रिलेशन बी के इस वाले पोर्शन के साथ? नहीं, कुछ भी डी का रिलेशन हमें बी के ये वाले पोर्शन के साथ पता नहीं है। हाँ, हमें यह जरूर पता है कि डी का और बी के इस पोर्शन का इंटरैक्शन पॉसिबल नहीं हो। यहां तक क्लियर हो गया है। तो अगला स्टेटमेंट हम देखेंगे। अगला स्टेटमेंट कहता है कि डी का कुछ हिस्सा होना चाहिए ई के अंदर, ठीक है। <coughs> डी का कुछ हिस्सा हमने रख दिया ई के अंदर। अब हमें ये जो ओवरलैप पोर्शन है ना, हमें एक चीज पता है कि ये ओवरलैप पोर्शन पर, इस पर डी भी अपना हक जता रहा है, ई भी अपना हक जता रहा है। तो ये जो कॉमन पोर्शन है ये एग्जैक्टली किसके जैसा बिहेव करेगा? ये जो कॉमन पोर्शन है ना, ये डी के जैसा भी बिहेव करेगा और ई के जैसा भी बिहेव करेगा, ठीक है। तो ई के इस पोर्शन का रिलेशन हमें कहां कहां और किस किस के साथ पता है? ई का ये वाला जो पोर्शन है ना, इसका रिलेशन हमें वहां वहां पता है जहां जहां पर डी के इस हिस्से का रिलेशन हमें मालूम। जैसे डी का ये हिस्सा सी के अंदर नहीं जाएगा तो हमें ये क्लियरली मालूम हुआ कि डी का या ई का ये वाला हिस्सा सी के अंदर नहीं जाएगा। हमें ये क्लियरली मालूम है डी सी को अपने ये वाले पार्ट के अंदर आने नहीं देगा, क्लियरली मालूम है। तो हमें ये भी मालूम है कि ई भी सी को अपने इस पार्ट के अंदर आने नहीं देगा। क्या हमें क्या हमें डी का और ई का ये जो कॉमन पोर्शन है इसका कुछ भी रिलेशन ए के साथ या फिर बी का ये जो डार्क ऑरेंज कलर का पोर्शन है उसके साथ कुछ भी पता है?
अभी तक अभी तक हमें कुछ भी रिलेशन डी और ई के इस कॉमन पोर्शन का इन दोनों के साथ कुछ भी पता नहीं है। <coughs> आगे चलकर पता लग गया तो अलग बात है, पर अभी तक पता है क्या? <coughs> सॉरी, अभी तक तो पता नहीं है। ठीक, चलो, क्या हमें ई का ये जो बचा हुआ डार्क येलो कलर का पोर्शन है, ई का ये जो बचा हुआ डार्क येलो कलर का पोर्शन है, इसका कुछ भी रिलेशन सी के साथ, बी के साथ या ए के साथ पता है? अभी तक, अभी तक ई के इस वाले पोर्शन का रिलेशन हमें सी, बी या ए इनमें से किसी के साथ कुछ भी पता नहीं है। जहां पे रिलेशन नहीं पता वहां पर गोल्डन रूल जो चाहे पॉसिबल कर सकते हैं। ठीक है, एक आखिरी स्टेटमेंट बचा है। आखिरी स्टेटमेंट कह रहा है no A is E, A का कुछ भी रिलेशन ई के साथ पता नहीं है। जैसे जैसे नए रिश्ते बनते जाते हैं वैसे वैसे पुराने रिश्तों के मायने बदल जाते हैं। बात जिंदगी में भी सही है, syllogism में भी सही है। तो ए और ई के बीच में अब क्या हो गया? ए और ई के बीच में हो गया झगड़ा, है ना। ए बोल रहा है मैं ई के अंदर जाऊंगा नहीं और ई को अपने अंदर आने दूंगा नहीं। तो इस झगड़े की वजह से यहां पर कुछ रिलेशन पे इंपैक्ट पड़ा है। वो इंपैक्ट समझ में आ गया क्या आपको, है ना? रिलेशन बदला, नया रिलेशन बना, पुराने रिलेशन पे इंपैक्ट होना ही है, है ना? सत्य है जीवन का। अब देखो यहां पर हमें अब रिलेशन क्या पता है? हमें अब रिलेशन पता है ए का और ई का नेगेटिव रिलेशन है। ठीक है, तो ए और ई आपस में इंटरैक्ट नहीं करेंगे और उन दोनों की जहां जहां जिस जिस पे चलती है वो उनको भी इंटरैक्ट करने नहीं देंगे। जैसे पहले पहले डी का ए के साथ कुछ भी रिलेशन पता नहीं था, तो डी और ए पहले पूरे के पूरे अननोन थे। तो अब क्या हुआ, ए और ई का जैसे ही झगड़ा हुआ तो ई ने बोल दिया देख ऐसा है, मेरा और ए का झगड़ा हो गया है, ये अपना आप जो कॉमन पोर्शन है उसको तू ए के साथ शेयर नहीं करे। ई ने डी को सिर्फ उतने पोर्शन के बारे में बताया जितने पोर्शन पर ई की अथॉरिटी है, ई का हक है। ये बाकी जो पोर्शन है इस पर ई का कुछ हक है क्या?
नहीं। बाकी जो पोर्शन है उस पर ई अपना हक नहीं जमा सकता, तो वो अभी भी वैसा ही बिहेव करेगा जैसा डी को करना था। तो डी का और ए का पहले हमें कुछ रिलेशन पता नहीं था, तो अभी भी डी का ये वाला पोर्शन और ए का हमें कुछ भी रिलेशन पता नहीं। ठीक है, पहले बी का ये जो ऑरेंज कलर का पोर्शन था, मतलब ये सारा पोर्शन जितना सी के अंदर है उसको अगर हटा दिया जाए तो जो भी बचा ए के सहित उसका रिलेशन ई के साथ पहले पता नहीं था। अब नया रिलेशन बन गया, पुराने रिलेशन पे इंपैक्ट आना है। तो अब हमें क्या पता चला कि बी का वो हिस्सा जो ए के अंदर था वो ई के साथ इंटरैक्ट नहीं करेगा। पर इस रिलेशन ने इंपैक्ट कहां पर डाला? इस रिलेशन ने इंपैक्ट सिर्फ वहीं पर डाला जहां पर ए की अथॉरिटी थी, जहां पर ए की अपनी चल रही थी। ठीक है ना। तो ए, ये जो बी का पोर्शन बचा हुआ है, सिर्फ डार्क ऑरेंज कलर का पोर्शन, बी का वो पोर्शन हटा दो जो ए के अंदर है, बी का वो पोर्शन भी हटा दो जो सी के अंदर है, है ना। बी का ये जो डार्क ऑरेंज कलर का पोर्शन है, क्या अभी भी हमें उसका कुछ भी रिलेशन ई के साथ पता है क्या? नहीं। बी के डार्क ऑरेंज कलर का रिलेशन हमें अभी भी ना तो ई के साथ पता है, ना डी के इस पोर्शन के साथ पता है। यानी अभी भी ये वाला पार्ट और पूरा का पूरा E golden rule of syllogism के अंडर आएंगे, उनके बीच में रिलेशन ही पता नहीं है। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? डायग्राम अगर पूरी क्लियर हो गई तो कंक्लूजन चेक करेंगे, कंक्लूजन चेक करना मुश्किल नहीं है, है ना। syllogism में कुछ चीजों का बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी होता है। कौन सी है वो कुछ चीजें? सबसे पहली चीज, जो स्टेटमेंट्स हमने देखे, चार statement, all some, some not no, इन चार स्टेटमेंट की भावना एकदम अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। हर एक स्टेटमेंट क्या कहता है और क्या नहीं कहता यह हमें अच्छे से पता होना चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज जो syllogism में हमें एकदम अच्छे से पता होनी चाहिए वो गोल्डन रूल ऑफ syllogism. ठीक। तीसरी चीज, जो डायग्राम हम बनाते हैं तो जैसे जैसे हम अगले रिलेशन को कंसिडर करते जाते हैं वैसे वैसे वो पिछले रिलेशन पे इंपैक्ट छोड़ता जाता है। ठीक है, तो ये डायग्राम में जितने भी पार्ट्स बनते हैं सारे पार्ट्स का एक दूसरे के साथ क्या रिलेशन है ये अगर क्लियरली पता हो, ये तीन चीजें क्लियरली पता हो <coughs> पॉसिबिलिटी चेक करने में परेशानी नहीं होती है, ठीक है। <laughs> चलो पहला आंसर तो लिख हो ही गया आपके सामने, तो ये सही हो सकता है क्या, चेक करेंगे। <clears throat> ठीक है, उससे पहले क्या आपको याद है पॉसिबिलिटी कैसे चेक करनी है? इससे पहले वाले स्लाइड पर दिखाया था मैंने आपको। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को चेक करने के लिए हमें उस कंक्लूजन में कही हुई बात को बस एक बार सही करने की कोशिश करनी है। कंक्लूजन में, किस कंक्लूजन में? पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में कही हुई बात एक बार भी हम अगर सही कर पाए तो वो पॉसिबिलिटी वाला कंक्लूजन सही होता है। पहला कंक्लूजन कह रहा था some A can be C, A का कुछ हिस्सा सी हो सकता है। ठीक है, तो ए का कुछ हिस्सा सी हो सकता है, क्या यह बात सही कर सकते हैं? चेक करेंगे। एक चीज याद है मैंने आपको पहले कही थी कि डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, यह चेक करने के लिए दो चीजों को आधार बनाएंगे, स्टेटमेंट्स की भावनाओं को और गोल्डन रूल को। तो क्या ए का कुछ हिस्सा सी के अंदर भेज सकते हैं, ये ये हो सकता है चेक करने के लिए जानते हैं ए और सी के बीच में क्या रिलेशन। ए के और सी के बीच में हमें कुछ भी रिलेशन पता नहीं है। ए और सी के बीच में ना ही कोई डायरेक्ट रिलेशन पता है ना ही इनडायरेक्ट रिलेशन पता है। ठीक है, ए और सी के बीच में कुछ भी रिलेशन पता नहीं है, इसका मतलब गोल्डन रूल ऑफ syllogism, इन दोनों के बीच में कुछ भी रिलेशन पता नहीं है, इन दोनों के बीच में जो चाहे पॉसिबल कर सकते हैं। ए और सी को थोड़ा मिक्स कर सकते हैं, ए और सी को पूरा मिक्स कर सकते हैं, ए और सी को पूरा अलग भी रख सकते हैं, है ना। तो some A can be C, ये बात हम सही कर पाए क्या? कर पाए ना, एक बार भी सही कर पाए तो पॉसिबिलिटी में कही हुई बात सही होती है। ए का कुछ हिस्सा हम सी के अंदर भेज सकते थे, सही हो जाएगा। दूसरे कंक्लूजन में कहा है कि आप ये कोशिश करो सारा ए सी के अंदर भेजने की कोशिश करो। क्या आप सारा ए सी के अंदर भेज सकते हो? सारा ए सी के अंदर भेज सकते हो क्या? देखो <coughs> ए का और सी का रिलेशन हमें नहीं पता है, ठीक है, तो रिलेशन नहीं पता मतलब जो चाहे पॉसिबल कर सकता है ना, तो ए को सी के अंदर भेजा जा सकता है, all A can be C, ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब देखो ए को सी के अंदर भेजना था तो शायद कुछ लोगों के दिमाग में ऐसा भी आ सकता है कि यार ये ए तो बी के अंदर है, है ना, ए कहां है, बी के अंदर।
हमें ए की जितनी भी उछल कूद करानी है वो कहां करानी है? बी के अंदर। तो सी का जो पोर्शन बी के अंदर है, यहां पर हम ए को लेकर आ सकते हैं ना। सी का जो भी पोर्शन बी के अंदर है, अगर ए सारा का सारा यहां पर लेकर आएंगे तो इसका ईगो हर्ट नहीं होगा, ए अभी भी बी के अंदर ही रहेगा और ये बात भी सही हम कर पाएंगे। इतना ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, दिमाग सिंपल चीज से लगाएंगे, आसान करेंगे। कौन आसान करेगा? Golden rule. हमने क्या देखा, सिर्फ ए और सी के बीच में रिलेशन पता नहीं था, रिलेशन पता नहीं था मतलब जो मर्जी चाहे पॉसिबल कर सकते थे। दूसरा कंक्लूजन सही हो गया। तीसरा conclusion, all B can be A. कह रहा है सारा बी ए होने की संभावना है। अब यह संभावना सही कब हो जाएगी? अगर एक भी बार किसी एक भी सिनारियो में हम ये बात सही कर पाए तो कंक्लूजन सही है। अगर हम कोई ऐसा सिनारियो बना ही नहीं पाए जिसमें यह बात सही हो रही हो, अगर इस बात को सही बनाने वाला एक भी सिनारियो नहीं मिला तो यह गलत हो जाएगा। ठीक है, तो चलो, सारा बी ए के अंदर जा सकता है क्या? थोड़ी देर पहले जब हम ऑल डिस्कस कर रहे थे, हमने ये देखा था कि ये ए जो है ना, ये फैल फैल कर पूरा बी के जितना हो सकता है। अगर हमने इस ए को पूरा फैला दिया और बी के जितना कर लिया, इस ए को पूरा फैलाकर अगर हम बी का जितना कर देते हैं तो all B can be A, ये बात बिल्कुल सही हो जाएगी, सारा का सारा बी ए के अंदर समा जाएगा। ठीक है, तो ये बात भी क्या हो गई, सही हो गई, क्योंकि ये बात को सही बनाने वाला एक सिनारियो हमें मिल गया। ठीक, चौथा कंक्लूजन कह रहा है some A can not be B, A का कुछ हिस्सा बी नहीं हो सकता। मतलब अब इसको अगर सही कराने की कोशिश करे, है ना, ए का कुछ हिस्सा बी के बाहर निकाले, इसका ईगो हर्ट हो जाएगा, स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। और स्टेटमेंट गलत करने की परमिशन हमारे पास है क्या? नहीं, स्टेटमेंट गलत करने की परमिशन हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है। तो some A can not be B क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको सही करने जाते हैं, यहां पे ईगो हर्ट हो रहा है। ठीक है, यानी इसको सही बनाने वाला एक भी सिनारियो हमें नहीं मिल रहा है, ये गलत हो जाएगा।
आगे हम चेक करते हैं no C can be B. C का एक भी हिस्सा बी नहीं हो सकता, मतलब सी और बी पूरे अलग हो सकते हैं। इसको सही करने की कोशिश करें, अगर हम सी और बी को ऐसा खींचकर अलग कर देंगे तो सी और बी का ये जो कॉमन पोर्शन है ये भी तो अलग हो जाएगा, और अगर ये अलग हो गया इसका ईगो हर्ट हो जाएगा। स्टेटमेंट का ईगो हर्ट कर सकता है क्या? नहीं। बी और सी का ये पोर्शन हमेशा कॉमन रहना चाहिए था, हमेशा इंटैक्ट रहना चाहिए था, तो ये बात भी हम सही नहीं कर पाए। यानी ये कंक्लूजन भी क्या है, ये कंक्लूजन भी गलत होगा, क्योंकि इसको सही कराने जाएंगे स्टेटमेंट गलत हो रहा है, नहीं चलेगा। ठीक है, तो पॉसिबिलिटी कैसे चेक करनी है समझ में आ गया। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को चेक करने के लिए हमें क्या करना है, उस पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में बताई हुई बात को बस एक भी पॉसिबल सिनारियो में सही कराने की कोशिश करनी है। अगर वो किसी एक पॉसिबल सिनारियो में सही हो गया तो वो सही होता है। ठीक है, ओके। तो इसी के बेसिस पे पांच और कंक्लूजन्स डिस्कस करेंगे ताकि और क्लैरिटी आ जाए आपको। स्टेटमेंट्स और सारे कंक्लूजन्स आपके सामने हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इनको चेक करिएगा और फिर डिस्कशन के साथ मैच करना। ठीक है, इन सारे स्टेटमेंट्स की डायग्राम तो अभी हमने डिस्कस कर ली है, तो सारी के सारे डायग्राम आपके सामने है। ठीक है, चलो वन बाय वन सारे डिस्कस करते हैं। पहले कंक्लूजन में बात चल रही है बी के कुछ हिस्से को ई के अंदर भेजने की। क्या बात चल रही है? बी के कुछ हिस्से को ई के अंदर भेजने की। तो चेक करो क्या आप बी का कुछ हिस्सा ई के अंदर भेज सकते हो? ठीक है, देखो <coughs> क्या हम लोग बी का ये वाला हिस्सा ई के अंदर भेज पाएंगे? नहीं भेज पाएंगे। बी का ये वाला हिस्सा ई के अंदर जाएगा ही नहीं, छोड़ दो उसको। हमें क्या कोशिश करनी है? हमें कोशिश ये करनी है कि कंक्लूजन में कही हुई बात जैसे तैसे बस एक बार सही हो जाए, बस एक बार। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन की यह खासियत है। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में कही हुई बात बस एक भी बार सही हो गई तो वो पॉसिबिलिटी वाला कंक्लूजन सही होता है। तो some B can be E, B का ये वाला पोर्शन तो नहीं जा रहा, छोड़ दो। क्या हमें बी का ये जो पोर्शन है, ठीक है, बी का ये जो ऑरेंज कलर का अपना खुद का पोर्शन है, इसका कुछ भी रिलेशन ई के साथ पता है?
बी के इस पोर्शन का कुछ भी रिलेशन ई के साथ पता नहीं है, तो अगर हम चाहे तो बी के इस वाले पोर्शन को ई के अंदर भेज सकते हैं। रिलेशन पता नहीं मतलब गोल्डन रूल ऑफ syllogism, जो आपको अच्छा लगता है वो करो, है ना। तो बी के इस वाले पोर्शन को अगर हमने ई के अंदर भेज दिया तो इस कंक्लूजन में कही हुई बात हम सही कर लेंगे। बी का कुछ हिस्सा ई के अंदर हम भेज पाएंगे। इसको सही बनाने वाला सिनारियो इस पोर्शन की वजह से मिल गया। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को चेक करते वक्त बस यही ध्यान रखना है, बस एक बार वो सही हो जाए। क्या एक बार ये सही हो गया? हो गया। एक बार ये सही हो गया मतलब कंक्लूजन सही होना चाहिए, बात खत्म। अगले चार कंक्लूजन्स चेक करेंगे। अगला कंक्लूजन कह रहा है all E can be B, सारा ई बी के अंदर भेजने की कोशिश कर सकते हो क्या? करो। सारा का सारा ई बी के अंदर भेजना है। देखो ई का ये जो पोर्शन है इसका कुछ भी रिलेशन हमें बी के ये वाले पार्ट के साथ पता नहीं है, है ना। बी का ये जो अपना खुद का ऑरेंज कलर का पोर्शन है इसके साथ हमें ई का कुछ भी रिलेशन पता नहीं है। ना तो ई के इस हिस्से का रिलेशन हमें पता है और ना ही ई के इस हिस्से का रिलेशन हमें पता है। जहां पर हमें रिलेशन नहीं पता, गोल्डन रूल हमें पूरी अथॉरिटी दे देता है, सारा का सारा ई उठाकर हम यहां पर ऐसे रख सकते हैं, क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ठीक है, तो डी को भी इधर ला सकते हैं ना। डी का ये जो पोर्शन है, डी ई का जो पोर्शन डी के अंदर है, इसका भी रिलेशन हमें बी के ये वाले पोर्शन के साथ पता नहीं था, तो इसको भी हम यहां पर लेकर आ सकते हैं। तो ई का ये वाला पोर्शन भी हम बी के अंदर भेज पाए और ये वाला पोर्शन भी बी के अंदर भेज पाए, यानी इस बात को क्या हम सही कर पाए? कर पाए। इस बात को हम सही कर पाए। All E can be B, ये भी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, आठवां कंक्लूजन कहता है all B can be E, उल्टा चेक करना है, सारे बी को ई के अंदर भेज सकते हो क्या? आसान आंसर सिंपल है, ठीक है। देखो पर थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। सारे बी को ई के अंदर अगर भेजना होगा तो बी का कौन कौन सा पार्ट ई के कौन कौन से पार्ट में जा सकता है और नहीं जा सकता, डिटेल में एक बार समझ लेंगे ना तो आगे बहुत सारे कंफ्यूजन का सॉल्यूशन अभी मिल जाएगा। सिर्फ कंक्लूजन चेक करना है, उसका आंसर चेक करना है तो बहुत ही सिंपल है कि सारे बी को अगर ई के अंदर भेजना है तो जाहिर सी बात है बी का ये वाला पोर्शन ई के अंदर कभी जाएगा नहीं, तो वो बात तो हम सही कर नहीं पाएंगे, है ना। पर थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं इसको। देखो बी का ये वाला पोर्शन, बी के जिस पोर्शन पर सी की भी अथॉरिटी है, क्या ये पोर्शन ई के अंदर जा सकता है? आंसर है ये बी का पार्ट ई के उस पोर्शन में नहीं जा सकता जिस पोर्शन पर डी की अथॉरिटी है, है ना। ये वाला पार्ट कहां नहीं जा पाएगा? वहां नहीं जा पाएगा जहां पर डी की अथॉरिटी है। पर बाकी वाला ही, इस वाले पोर्शन के साथ हमें ना तो बी का कुछ रिलेशन पता है ना सी का कुछ रिलेशन पता है। तो रिलेशन अगर पता नहीं है तो बी का ये जो पार्ट है वो ई के इस वाले पोर्शन के अंदर बिल्कुल जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो बी का ये वाला पार्ट ई के इस पोर्शन के अंदर आ सकता है। सिमिलरली बी का ये जो ऑरेंज, डार्क ऑरेंज कलर का पार्ट है, इसका भी कुछ भी रिलेशन हमें ई के साथ पता नहीं है। अब इसका रिलेशन तो ई के इस पोर्शन के साथ भी पता नहीं है, ई के इस पोर्शन के साथ भी पता नहीं है। तो ये डार्क ऑरेंज कलर का पार्ट चाहे यहां पर लेकर आओ, यहां पे लेकर आओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। पॉसिबिलिटीज में हम क्या सीख रहे हैं, जो भी डायग्राम स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम बनाते हैं उस डायग्राम में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, ये हम सीख रहे हैं। ठीक है, तो आ, सारा भी ई के अंदर भेज पाए क्या हम? नहीं भेज पाए। क्यों नहीं भेज पाए? क्योंकि बी के अंदर एक ऐसा पोर्शन है जो ई के अंदर कहीं पे नहीं जा सकता। बी का ये जो पोर्शन ए के अंदर है वो ई के अंदर कहीं जा ही नहीं सकता। इसकी वजह से ये कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, नाइन्थ कंक्लूजन चेक करते हैं। सम ए कैन बी डी कह रहा है ए का कुछ हिस्सा डी के अंदर भेजने की कोशिश करो। देखो ए का रिलेशन हमें क्या चेक करना है, ए का रिलेशन, ए को कुछ हिस्सा डी के अंदर भेजने की कोशिश करनी है। क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, ये चेक करने के लिए दो चीजों का सहारा है, स्टेटमेंट की भावना और गोल्डन रूल। तो स्टेटमेंट की भावना क्या कहती है, ए का रिलेशन हमें डी के उस पोर्शन के साथ पता है जहां पर ई की अथॉरिटी है। ठीक है, तो ए का रिलेशन हमें यहां तक पता है। स्टेटमेंट की भावना के अकॉर्डिंग ए का कुछ भी रिलेशन हमें डी के इस वाले पोर्शन के साथ पता नहीं है। तो अगर हम चाहे तो ए का थोड़ा सा पार्ट यहां भेज सकते हैं, अगर हम चाहे ए का सारा पार्ट इधर भेज सकते हैं। कोई रोकेगा क्या हमें? कोई नहीं रोकेगा। तो कंक्लूजन में बात चल रही थी ए का कुछ हिस्सा डी के अंदर भेजने की बात क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी। ठीक है, तो एक भी सही होने वाला सिनारियो मिलने का मतलब पॉसिबिलिटी वाला कंक्लूजन सही होता है।
ठीक है, आखिरी कंक्लूजन चेक करेंगे इसमें। आखिरी कंक्लूजन कहता है all D can be A. उल्टा चेक करेंगे, सारा डी ए हो सकता है क्या? सारा डी अगर ए के अंदर भेजने की कोशिश करे तो देखो डी का ये वाला जो पार्ट है ना, इसका रिलेशन हमें ए के साथ कुछ पता नहीं है। डी के इस वाले पार्ट का रिलेशन हमें ए के साथ कुछ भी पता नहीं है, तो इसको ए के अंदर भेज सकते, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इस वाले पार्ट को ए के अंदर भेज सकते, कोई दिक्कत नहीं है। पर डी के पास ये वाला पार्ट भी तो है, इस वाले पार्ट का रिलेशन हमें ए के साथ पता है और वो रिलेशन नेगेटिव है, ठीक है, तो ये वाला पार्ट ए के अंदर कभी नहीं जाएगा। तो जब सारे डी को ए के अंदर भेजने की कोशिश करेंगे वो नाकामयाब रहेगा। <coughs> सॉरी, ठीक है, तो यहां पर ये टेंथ कंक्लूजन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, आगे पांच कंक्लूजन्स मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, इनका स्क्रीनशॉट लेके आप चेक करके रखना। ठीक है, अभी तक जो डिस्कशन हमने किया, आई होप कि वो डिस्कशन आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो गया है। डायग्राम वैसे ही बनेगी, बस कंक्लूजन में क्या दिया है क्या नहीं, कंक्लूजन की भावना को समझो, स्टेटमेंट की भावना को समझो। ठीक है, स्टेटमेंट का ईगो हर्ट मत करो, गोल्डन रूल अच्छे से समझो, है ना। तो ये पूरे पॉसिबिलिटी वाले सेशन को अगर मैं समराइज करना चाहूं तो पॉसिबिलिटी सही है या गलत ये चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है। पॉसिबिलिटी सही है या गलत ये चेक करने के लिए सबसे पहले आपको हर एक स्टेटमेंट का मतलब अच्छे से पता होना चाहिए। दूसरा, जो भी डायग्राम आप बनाते हो उस डायग्राम में जितने भी पोर्शंस बनते हैं हर एक पोर्शन का रिलेशन हर दूसरे पोर्शन के साथ क्लिस्टर क्रिस्टल क्लियर वे में पता होना चाहिए। ठीक है, और तीसरी बात, गोल्डन रूल ऑफ syllogism अच्छे से पता होना चाहिए। ये तीन चीज है, स्टेटमेंट का मतलब, डायग्राम के पोर्शन का relation, golden rule of syllogism, तीनों चीजें अगर क्लियर है तो आप पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन्स आसानी से चेक कर सकते हो। पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन को चेक करने का तरीका ये होता है, पॉसिबिलिटी वाले कंक्लूजन में कही हुई बात एक बार भी किसी एक सिनारियो में भी हम सही कर पाए तो वो पॉसिबिलिटी क्या होती है, सही होती है। ठीक है, तो जो सेशन के शुरुआत में मैंने एक लाइन कही थी वो लाइन मैं आपको फिर से बता देता हूं और आप लोगों से इस सेशन से इजाज़त लेता हूं। उससे पहले मैं आप लोगों को इन कंक्लूजन्स के आंसर बता देता हूं। पहला conclusion some E can be C क्या होना चाहिए? पहला conclusion E can some E can be C सही हो जाएगा। कैसे? ई का ये जो पोर्शन है इसको हम सी के अंदर भेज सकते हैं। ठीक है, ये वाला नहीं भेज पाए पर हमें एक बार ही सही करना है तो इस वाले पोर्शन को भेज दो सी के अंदर, एक बार सही हो जाएगा, बात खत्म।
All C can be E, सारा सी ई के अंदर आ सकता है क्या? पूरे के पूरे सी का रिलेशन ई के इस पोर्शन के साथ कुछ भी पता नहीं था, तो यहां पर आ सकता है, यानी सारा ई, सारा सी ई के अंदर आ सकता था। दूसरा भी सही हो गया। इसका उल्टा सही हो सकता था क्या? सारा सी तो हमने ई के अंदर ला दिया, पर सारा ई सी के अंदर भेज सकते थे क्या? सारा ई अगर सी के अंदर भेजना था तो ई का ये वाला पार्ट भी तो हमें सी के अंदर भेजना पड़ता, पर इसका रिलेशन सी के साथ हमें पता है कि ये सी के अंदर नहीं जाएगा, तो सारा ई सी के अंदर नहीं जा सकता। थर्टीन कंक्लूजन गलत हो जाएगा। Fourteenth, no D can be E, D और ई अलग कर सकते हैं क्या? डी और ई को अलग करना पड़े तो इसका ईगो हर्ट हो जाएगा, ये पार्ट सेपरेट हो नहीं सकता। फोर्टीन कंक्लूजन भी गलत हो जाएगा। Last fifteen conclusion, all D can be A, सारा डी ए के अंदर जा सकता है क्या? नहीं। हमने कोशिश करके सारा ए डी के इस पोर्शन के अंदर ला दिया था, है ना, सारा का सारा ए डी के इस पोर्शन के अंदर आ सकता है क्योंकि ए का रिलेशन हमें इस पोर्शन के साथ कुछ पता नहीं था। पर उल्टा जब करने जाएंगे, सारे डी को ए के अंदर भेजने जाएंगे, तो डी का ये वाला जो पार्ट है ना, ये तो हम ए के अंदर भेज पाएंगे, पर डी का जो पार्ट ई के कब्जे में है वो नहीं जाएगा ना, है ना। तो इस पार्ट की वजह से सारा डी ए के अंदर नहीं भेज सकते। फिफ्टीन कंक्लूजन गलत हो जाएगा। <coughs> ठीक है, तो that's it from my side in this session. Session के शुरुआत में जो एक लाइन कही थी उसको दोहरा के ये सेशन में मैं आप लोगों से इजाजत लूंगा। मंजिलें अक्सर वही मुश्किल लगती है जिन तक पहुंचने के रास्ते पता नहीं। तो syllogism जिनको मुश्किल लगता था, आई होप ये सेशन देखने के बाद पॉसिबिलिटीज चेक करना अच्छे से आ गया है। syllogism में बची हुई बाकी चीजें अगले सेशंस में कवर करेंगे। So that's it from my side in this session. Thank you, take care, and सबसे important, enjoy your time. Thank you so much.